Hello students, welcome to Amazon Academy. So students, आज हम लोग जनरल ऑर्गेनिक chemistry टॉपिक में एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट डिस्कस करेंगे, Steric inhibition of Protonation, SIP। ठीक है, इस पे किस तरह से क्वेश्चंस आते हैं उनके बारे में हम बातचीत करते हैं। ठीक है, सो जो इसमें एक इंपॉर्टेंट पार्ट है that is the comparison of base strength. आप देखिए, मैं एक एग्जाम्पल ले रहा हूं जिससे मैं आपको बेस स्ट्रेंथ समझाता हूं। बेस का मतलब क्या होता है? ऐसे पार्टिकल्स को बेस कहा जाता है जो प्रोटॉन गेन करते हैं। ठीक है, जैसे हमारे पास कंपाउंड है एनिलीन, और इस एनिलीन कंपाउंड में नाइट्रोजन एटम पर लोन पेयर प्रेजेंट है। क्या प्रेजेंट है? Lone pair. तो जब ये H, H plus इसके क्लोज जाएगा, अब आप जानते हो H plus जो है सबसे छोटा एटम है, इलेक्ट्रॉन रहित है, जीरो इलेक्ट्रॉन है, पॉजिटिव चार्ज है, तो नाइट्रोजन अपने इलेक्ट्रॉन इसको डोनेट कर देता है और इस तरह से नाइट्रोजन पर आ जाता है पॉजिटिव चार्ज, और दो H तो पहले थे, एक और H ये गेन कर लेता है और इस तरीके का आयन बना लेता है। इस आयन को हम बोलते हैं, क्योंकि नाइट्रोजन ने इलेक्ट्रॉन डोनेट किया तो फॉर्मल चार्ज नाइट्रोजन पे प्लस आ जाता है। ठीक है, इसको हम बोलते हैं एनिलीनियम आयन, एनिलीनियम आयन। अब एनिलीनियम आयन जो है ये कैटायन है और ये बना है किससे? एनिलीन से। आप जानते हो कि इसने इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट किया, ये बेस है, इस छोटू एटम है, इसने गेन किया। ठीक है, तो ये सबसे छोटू एटम बेबी है, ये बेस है, बेबी को बेस पसंद है, इन हमने बॉन्ड बना लिया। अब आप देखोगे कि यहाँ पर पहले दो एटम थे, अब तीन हो गए। अब तीन होने से यहाँ पर क्या हो रहा है कि बहुत ज़्यादा, मतलब जो एटम्स यहाँ पे दो थे वो तीन हो गए, तो यहाँ पर ज़्यादा ऑक्यूपेंसी रहेगी एटम्स की, ज़्यादा स्पेस ऑक्यूपाई करते हैं। अब मान लीजिए कि एनिलीन की जगह पर अगर मैंने कुछ इस तरीके का कंपाउंड लिया होता जिसमें यहाँ पर सी एच थ्री ग्रुप रहता, ठीक है, मिथाइल ग्रुप को मैंने ऑर्थो पे लगाया होता। अब अगर मान लो कि यहाँ पर H plus आया होता और ये इसमें कन्वर्ट हुआ होता, तो मैंने इसको बना दिया एन एच थ्री प्लस। देखो ये सारी रिएक्शंस क्या होती हैं, रिवर्सिबल होती हैं। वाई रिवर्सिबल? क्योंकि ऐसा है प्रोटॉन ये गेन कर सकता है, लूज भी कर सकता है, बैकवर्ड भी जा सकता है। तो सिमिलरली मैंने यहाँ पे भी लिखा H plus आया, लोन पेयर डोनेट हुआ, बेबी एटम बेस आपस में बॉन्डिंग हुआ, ये बन गया। अब आप देख रहे हो कि यहाँ पर तीन एटम आने से जगह ज़्यादा ऑक्यूपाई कर रहे हैं और यहाँ पर ऑलरेडी मिथाइल ग्रुप भी प्रेजेंट है और मिथाइल के, मिथाइल में भी कार्बन के पास तीन हाइड्रोजन एटम्स प्रेजेंट हैं। अब देखो इनमें क्या होगा, रिपल्शन होगा, they will repel each other, और इस रिपल्शन की वजह से यहाँ पर स्टेरिक क्राउडिंग बहुत ज़्यादा हो गई है, तो ये सब मिलकर के वापस H प्लस को यहाँ से निकाल देंगे और इस रिएक्शन को बैकवर्ड डायरेक्शन में ले जाएंगे, जिससे कि यहाँ पर रिपल्शन कम हो। देखो जगह है कम, एटम्स है ज़्यादा, तो क्या होगा, इस रिपल्शन का क्या मीनिंग निकले, जब रिपल्शन बढ़ता है तो ऑटोमेटिकली क्या होगा, ये H प्लस यहाँ से निकल जाएगा और रिएक्शन बैकवर्ड चली जाएगी, और बैकवर्ड चली जाएगी मतलब इसकी H प्लस गेन करने की पावर कम हो जाएगी। या मैं इसको ऐसे बोल सकता हूं कि it will become what, weak base, क्योंकि ये प्रोटॉन गेन नहीं कर पा रहा है। क्यों नहीं कर पा रहा है? क्योंकि करता भी है तो ये फिर बैकवर्ड चला जाता है। इसी इफेक्ट को बोलते हैं steric inhibition of protonation. Because of the steric crowding protonate नहीं हो पा रहा है, ये प्रोटॉन गेन नहीं कर पा रहा। This effect is steric inhibition of protonation. Because of steric crowding protonation becomes what, difficult. ठीक है, सो बेस स्ट्रेंथ का जो कंपैरिजन है हम SIP के बेसिस पर कर सकते हैं। ऑर्थो सब्सटीट्यूटेड एनिलीन जो होंगे they will be weaker bases compare to meta and para isomers. देखिए ध्यान से, अगर हमें कंपैरिजन दिया जाए तो मिथाइल ग्रुप यहाँ लगा हुआ है ऑर्थो पर, यहाँ पे लगा हुआ है मेटा पर, यहाँ पे लगा हुआ है पैरा पर। ठीक है, आप लोग जानते ही होंगे कि नेबरिंग पोजीशन को ऑर्थो कहा जाता है, उसके पास वाली पोजीशन को मेटा कहा जाता है और सामने वाली पोजीशन को पैरा कहा जाता है। ठीक है, तो इन तीनों पोजीशंस में से जो सबसे ज़्यादा स्टेरिक क्राउडिंग होगी वो ऑर्थो पर होगी। इसको प्रोटोनेट होना मुश्किल हो जाएगा बिकॉज ऑफ स्टेरिक क्राउडिंग, तो ये सबसे कम बेसिक होगा या वीकेस्ट बेस होगा। ठीक है, अब बाकी में कोई टेंशन नहीं है, मेटा वाला भी दूर है, पैरा वाला भी दूर है, तो हमें दूसरे इफेक्ट्स लगाने हैं। दूसरा इफेक्ट ये कहता है मेटा पर इफेक्ट लगता है प्लस आई और पैरा पर इफेक्ट लगता है प्लस एच, और प्लस एच इज स्ट्रॉन्गर, तो ये सबसे फास्ट, ये सबसे क्या होगा, सबसे स्ट्रॉन्ग बेस होगा, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है। मोस्ट बेसिक होगा ये वन, ये हो जाएगा सेकेंड और ये हो जाएगा थर्ड। ठीक है, so this is how we compare the base strength of substituted aniline, this is SIP effect. तो हमें ध्यान रखना है, एक और क्वेश्चन मैं आपको इसमें कराना चाहता हूं कि अगर हमारे पास कोई ऐसा क्वेश्चन दिया जाए जिसमें एनिलीन तो है बेंजीन से जुड़ा हुआ और यहाँ पर हम सब्स्टिट्यूएंट लगा देते हैं कोई बड़ा ग्रुप, मैंने साइक्लोपेंटाइल ग्रुप यहाँ पे लगा दिया, और दूसरा मैंने एग्जाम्पल लिया, एनिलीन तो है, NH2 ग्रुप बेंजीन से एसोसिएटेड तो है, यहाँ पे मैंने छोटा ग्रुप लगा दिया। अब मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि इन दोनों की बेस स्ट्रेंथ को क्या कंपेयर किया जा सकता है? ऑफ कोर्स किया जा सकता है। आप देखोगे कि यहाँ पर स्टेरिक क्राउडिंग बहुत ज़्यादा है, उसके कंपैरिजन में यहाँ कम है, तो यहाँ पे फिर भी H प्लस का आना क्या होगा, मोर डिफिकल्ट हो जाएगा। यहाँ पर H प्लस का आना फिर भी क्या होगा, थोड़ा सा लेस डिफिकल्ट होगा, क्योंकि जहां पर एटम ज़्यादा है वहां स्टेरिक क्राउडिंग ज़्यादा है। तो मैं ये बोल सकता हूं कि ये राइट वाला जो होगा that will be stronger base compared to the left one. ठीक है, तो हम आपस में भी कंपेयर कर सकते हैं, दोनों में अगर ऑर्थो पोजीशन पे ग्रुप लगे हो तो जिसमें बल्कि ग्रुप होगा, बड़ा ग्रुप होगा, वहां पर प्रोटोनेशन ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है। तो these are the various comparisons जो पूछे जा सकते हैं SIP effect पर। So happy learning students, thank you very much, bye bye.